I had passed class five. I had to get admission in the sixth. The village had Tyagi Inter College Barla, which has now changed its name to Barla Inter College Barla. Om Prakash Valmiki ji यहाँ पर कहता है कि जब मैंने पांचवी क्लास पास किया, मुझे सिक्स्थ के लिए एडमिशन लेना था एक नए स्कूल में, और इन दिनों हमारे गाँव में, हमारे इलाके में हुआ करता था एक इंस्टीट्यूट, एक एजुकेशनल इंस्टीट्यूट जिसका नाम था Tyagi Inter College Barla, which has now change its name to Barla Inter College Barla. अब इसका आ, नाम चेंज हुआ है आजकल और किस नाम से बुलाया जाता है इसे? बारला इंटर कॉलेज बारला से। और यहाँ पर ये याद रखने वाली बात है कि ओम प्रकाश वाल्मीकि जी के गांव का नाम बारला था। आई बात समझ में। There was no question of taking admission given the circumstances the family found itself in. Uh, how could one think of studies when one did not even have food? और कहता है कि मैं एडमिशन नहीं ले सकता था इस स्कूल में क्योंकि जो हमारी घर की जो हालात थी, फाइनेंशियल कंडीशन थी, वो बहुत ज़्यादा क्रूशल थी, वीक थी, क्योंकि इनके भाई की डेथ होगी जो लोता कमाई वाला था इनके घर में, तो इनकी बहुत ज़्यादा फाइनेंशियल स्ट्रेस था इनके घर में। और कहता है कि मैं कैसे स्टडीज़ के लिए सोच सकूं जबकि हमारे घर में खाना नहीं था। ठीक है। My heart would become heavy when I saw my classmates passing by with books in their hand. और कहता है कि मैं बहुत ज़्यादा गमगीन हुआ करता था जब मैं अपने स्कूल मेट्स और क्लासमेट्स को देखता था किताबें लेकर या स्कूल जाते। Janasir was my elder brother. Om Prakash Valmiki ji का और एक बड़ा भाई था जिसका नाम था Janisar. Both of us would leave home early in the morning. हम दोनों सुबह सवेरे घर से निकल जाते थे। We would go around the fields collecting wild grass for buffaloes. और खेतों में जाते थे क्या करने के लिए? घास जमा करने के लिए हमारी भैंस के लिए। A few day before the death of Sukhbir had acquired buffalo in water from Suchit Taga. और ये भैंस कैसे आई थी इनके घर में? ये लाई थी सुखबीर ने। सुखबीर सुचित तागा के यहाँ काम करता था और उसने मजदूरी के बदले वहां से क्या लाई थी? भैंस लाई थी। We hope to make some money when she calved. और हम इसी उम्मीद में हम आ, इसको इस भैंस को पाल रहे थे, हमें यकीन था कि जब ये बच्चा देगी हमें कुछ पैसे मिल जाएंगे। Both Janasir and I were constantly busy attending the buffalo. मैं और जानसीर हमेशा मसरूफ रहते थे किसकी खिदमत में? इसी भैंस की खिदमत में, इसको पानी देना, इसको चारा देना, etcetera etcetera. I also had a responsibility of grazing the pigs in the afternoon. और मुझे और एक जिम्मेदारी थी दोपहर में कि जो पिग्स है इनको, जो सोअर है इनको चारा डालना, ठीक है, इनको घास खिलाना। Pigs were a very important part of our lives. जो पिग्स थे वो हमारे ज़िंदगी का एक अटूट हिस्सा था।
Uh, in sickness or in health, चाहे बीमारी हो चाहे सेहत याफ्ती हो, uh, in life or in death, चाहे ज़िंदगी हो चाहे मौत हो, मीन्स कि चाहे गम हो चाहे खुशी हो, इन वेडिंग सेरेमनीज, चाहे, चाहे शादी ब्याह का माहौल हो, pigs played an important role in all of them. जो ये सुअर थे वो इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहे थे इन सारी चीज़ों में। Even our religious ceremonies were incomplete without the pigs. जो हमारी मजहबी जो, अ, त्यौहार थे, हमारे रिचुअल्स थे, वो भी किनके बगैर अधूरे थे? इन्हीं पिग्स के बगैर ये अधूरे थे। The pigs rooting in the compounds were not a symbol of dirt to us but of prosperity and so they are today. जो पिग्स हमारे जो आँगन में, अ, दौड़ रहे, घूम रहे, हमारे लिए ये, अ, सिंबल ऑफ डर्ट नहीं है, हमारे लिए गंदगी की निशान नहीं है, बट हमारे लिए ये प्रॉस्पर्टी की निशान है, बरकत की निशान है, ठीक है, तरक्की की निशान है। Yes, the educated among us who are still very minute in percentage have separated themselves from these conventions. मगर जो हम में कुछ एजुकेटेड है, एजुकेटेड है मगर वो कम परसेंटेज में है, हम हमारे मतलब इस कम्युनिटी से जो एजुकेटेड है वो बहुत ज़्यादा, अ, कम, अ, परसेंटेज में, वो, वो लोग इन सारे चीज़ों में इंटरेस्ट नहीं थे। तो वो, अ, वो सारे इन चीज़ों में जो एजुकेटेड वन्स है वो सारे इन चीज़ों से अपने आप को दूर रखते थे। किन चीज़ों से? ये सुअर पाल, अ, पालने से या गाय वाय पालने से। आई बात समझ में? It is not because of reformist perspective but because of their inferiority complex that they have done so. इसीलिए नहीं कि उनमें कोई सा, आ, बदलाव आया है, कोई रिफॉर्मिस्ट पर्सपेक्टिव था, इसलिए इसी, इस वजह से नहीं, because वो इंफीरियर, उनकी इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स से वो इन चीज़ों से अपने आप को दूर रखते थे। The educated one suffer more from this inferiority complex that is caused by social pressure. और जो पढ़े लिखे थे वो सारे चीज़, वो सारे लोग शर्म, शर्माते थे, उनमें, उनको लाज आती थी कि ये सारी चीज़ें करने से, क्योंकि because of the social pressure, क्योंकि जो सोसाइटी का प्रेशर उन पे मेंटेन था, वो इसी वजह से इन सारी चीज़ों में मुदाखलत नहीं करते थे। One day I was coming home after grazing the pigs. एक दिन क्या हुआ कि जब मैं पिग्स को घास चराने के बाद घर ले जा रहा था, on the way I met Sukham Singh, और इसी रास्ते में मुझे कौन मिला? सुखम सिंह मिला। Who stopped मी, उसने मुझे रोका और बोला, why have you stopped coming to school? हाँ ओम प्रकाश, आपने स्कूल आना क्यों छोड़ा? Are not you going to study further, क्या आप आगे जाकर नहीं पढ़ोगे? I shook my head in refusal, और मैंने अपना सर हिलाया रिफ्यूज़ल में कि मैंने बोला कि सुखम सिंह मैं आगे जाकर नहीं पढ़ूँगा। He kept talking a long time about a new atmosphere of the school. वो बहुत देर तक बोला कि स्कूल का एटमॉस्फेयर कैसा है, वहाँ का न्यू एटमॉस्फेयर के बारे में मुझे वाकिफ करा रहा था। Now it had desks and chairs. Om Prakash, आपको पता है कि हमारे स्कूल में अब क्या है, अब हमें वहाँ पे बेंचेस हैं, हमारे पास वहाँ, वहाँ पे, अ, चेयर्स हैं। Whereas before we used to sit on mats, जब हम उस स्कूल में कहाँ पर बैठते थे, मे-, अम, मैट्स पर बैठते थे, बिछाने पे बैठते, अब हमें वहाँ उन चीज़ों पे नहीं बैठना पड़ेगा, अब हमें कहाँ पर बैठना पड़ेगा, कुर्सियों पर और बेंचों पर। The teachers also did not beat the students as much, और अब, अ, उस्ताद भी ज़्यादा स्टूडेंटों को नहीं मारते हैं। And there was a separate teacher for each subject, और आपको पता है कि हर, अ, एक सब्जेक्ट के लिए, अ, सेपरेट टीचर है, मतलब कि एक इंग्लिश पढ़ा, एक टीचर इंग्लिश पढ़ा रहा है, दूसरा, अ, हिंदी पढ़ा रहा है, दूसरा साइंस पढ़ा रहा है, ठीक है। I return home with a sad heart, मैं इसी में गम की हालत में अब घर आ गया। There was something bubbling inside me, कुछ ना कुछ मेरे अंदर, आ, मुझे, आ, इम्पैशेंट करा रहा था। My inability to go school had made me hopeless, जो, आ, जब जो मैं स्कूल नहीं जा सकता था, इस चीज़ ने मुझे क्या बहुत ज़्यादा नाउम्मीदी दी, मतलब कि मैं अब स्कूल नहीं जाऊंगा, मेरा क्या होगा, मेरा फ्यूचर कैसा होगा, जो मेरे साथ पढ़ रहे हैं मैं उनकी कल के घर में झाड़ू दूंगा। तो यही सारी सु-, चीज़ें ये ओम प्रकाश सोच रहा था। The majestic building of the inter college was constantly before my eyes, जो सुखम सिंह ने इसके सामने उस, आ, का, उस, अम, इंस्टीट्यूट के जो तारीफ़ें की, वो सारी तारीफ़ें इसके आंखों, आंखों ले गूंज रही थी। वो कहता है कि मतलब, मतलब काश मैं वहाँ पे जा सकूँ और वहाँ पे तालीम हासिल कर सकूँ। As soon as I return home, आ, जितनी जल्दी मैं घर पहुँच गया, I said to my mother, मैंने अपनी माँ को बोला, क्या बोला, माँ I want to go school, माँ मैं स्कूल जाना चाहता हूँ। There were tears in my eyes, मगर मेरे आंखों से, आ, आंखों में आंसू, आ, आंसू थे। Seeing my tears my mother also started to cry, मगर जब मेरी माँ ने मेरी आंखों में जो आंसू देखे तो उसने भी रोना शुरू किया। When Ma cried her complaints and grudges would be recounted in a loud voice that brought forth all the neighborhood women who would surrounded her. जब माँ ने रोया, उसने बहुत ज़्यादा रोया, वो आवोजारी कर रही थी, गर्जिश कर रही थी, ठीक है, गर्जिश मीन्स कि आवोजारी कर रही थी कि, कि क्या हुआ, मेरा सुखबीर मर गया, एक बंगाल चला गया, एक, एक और दूसरे हुआ कि हम गरीब हैं, ऐसे है, ये नहीं जा सकता है स्कूल। तो ऐसी सारी चीज़ें ये कह रही थी कि मतलब इन ए लाउड वॉइस ज़ोर ज़ोर से कह रही थी कि जो इनके हमसाई में जो खातून हैं वो सारे इसके इर्द गिर्द जमा हो गए, क्योंकि वो देखने आए कि इनके घर में सब कुछ ठीक है, ये क्यों रो रही है। The harder they try to console Ma, जितनी मतलब वो ज़्यादा इसको चुप कराने की कोशिश, आ, कर रहे थे, the harder माँ वेप्ट, उतनी ज़्यादा माँ रो रही थी, ठीक है।
Bhabhi was crying too sitting all by herself. सिर्फ माँ ही नहीं रो रही थी, मेरी भाभी भी छुप छुप के रो रही थी, वो एक कोने में अकेले बैठ रही थी। My brother's death had caused a wedge between her and the rest of the family. जो सुखबीर की जो मौत हुई थी उसने मेरे फैमिली को हम्म, कहीं का नहीं छोड़ा, मेरी फैमिली तितर बितर हो गई। As something that could be called jewellery, अगर हम किसी को जेवर कहे, ज्वेलरी कहे, Bhabhi had a silver anklet, तो मेरे भाभी के पास एक चांदी का चांदी की पायल थी that she kept with with great care with her wedding outfits, जो वो हमेशा संभाला करती थी अपने शादी के कपड़ों में, शादी के साजो सामान में। Ma was crying as loudly as ever, जो मेरी माँ थी वो रो रही थी ज़ोर से ज़ोर से, जितना वो जिसको मतलब जितना वो पहले रो रही थी उससे अब ज़्यादा रो रही है। Bhabhi opened her tin box, भाभी ने अपना ये पेटी खोली, अपनी ये ट्रंक खोला, टुक आउट the anklet, और उसने उस वहाँ से एंकलेट उठाया, ये सिल्वर, सिल्वर पायल उठाई, and put it in Ma's hands, और इसको मेरे माँ के हम्म, मतलब इसके अपने सास के हाथों में थमा दी। Sell it and get Lala ji admitted. और OmprakashValmiki जी की भाभी ने इसे बोला, मतलब अपनी सास को बोला कि जाओ माँ इसे भेजो और हम्म, लाला जी को एडमिशन कराओ। लाला जी मीन्स यहाँ पर OmprakashValmiki, ठीक है। जो भाभी है ये ओम प्रकाश को किस नाम से बुलाती थी? लाला जी कहकर। All the women were overwhelmed by affectionate gesture, जो सारी वहाँ पर वुमेन थी, खातून थे, वो आ, बहुत ज़्यादा हैरान हुए इसके इस, इस रवैये रवैये पर वो हैरान हो गए कि ऐसी भी भाभी होती है, मतलब इतनी काइंड भाभी किसी को मिलती है, ठीक है। I embraced Bhabhi and cried, मैंने अपनी भाभी को गले लगाया और बहुत ज़्यादा रोया। At that moment I missed my brother deeply, और इस वक्त मैंने अपने भाई मतलब सुखबीर को बहुत ज़्यादा याद किया। The memory of that day still continues to empower me, और उस दिन की वो यादें अभी भी मुझे क्या हिम्मत देती है और हौसला अफजाई हो, हो, मतलब हौसला अफजाई देती है। पिताजी had tried very hard to dissuade Bhabhi, no बहू don't sell it. पिताजी ने बहुत समझाया भाभी को और बोला कि बहू ये मत भेजो, ये मत भेजो। I will arrange somehow to send him to school, मैं कुछ इधर उधर करूँगा, मैं कहीं कहीं पे कर्जा लूँगा और लाला जी को मैं एडमिशन कराऊँगा। Don't you worry, परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है तुम्हें। You have just the one ornament, आपके पास बस यही एंकलेट है। How can we sell that too, और तो ये आपकी शादी की निशानी भी है, हम ये कैसे बेच सकते हैं। गो ऑन कीप it, जाओ जाओ बहू इसे संभाल के रखो। But Bhabhi would not listen to him and insisted on putting it in Ma's hand. But भाभी ने क्या उनकी एक ना सुनी और ये एंकलेट किसके हाथों में थमाई? मेरे पिताजी के हाथों में थमाई। Vidya Satyanarayan Sharma used to pawn and buy gold and silver ornaments and act as a money lender apart from his regular job as the village priest. इनके गाँव में एक आदमी हुआ करता था जिसका नाम था विद्या सत्यनारायण शर्मा। वो क्या वो क्या काम करता था? वो तो एक आ, ये सोना खरीदता और बेचता भी था, मतलब सिल्वर ऑर्नामेंट्स या गोल्ड ऑर्नामेंट्स वो खरीदता भी था और बेचता भी था, और वो एक मनी लेंडर भी था, मतलब जो पैसे ब्याज पर देता था। और ओके, और क्या वो था? और वो गाँव का पादरी और पंडित भी था। Ma pawned the anklet with him and thus was I admitted to the class sixth. माँ ने जो एंकलेट है वो कहाँ पर बेच डाला? इसी सत्यनारायण शर्मा के यहाँ बेच डाला और इसी तरह से मेरा एडमिशन हो गया। Ram Singh and Sukham Singh were in a different sections. Okay, जब मैं वहाँ पर कहाँ पर गया ये जिस बारला इंटर कॉलेज बारला पे, वहाँ पे राम सिंह और सुखम भी सिंह भी पढ़ रहे थे, वो मेरे क्लासमेट्स थे, मगर उनका जो सेक्शन था सेक्शन अलग था। मैं roll number was right at the end, और जो मेरा रोल नंबर था वो लास्ट में था। And therefore I sat in the last row, और इसी वजह से मुझे लास्ट बेंच पे बैठना पड़ा, लास्ट लाइन में मुझे बैठना पड़ा। Shravan Kumar sat in the next seat, और मेरे बाजू में और एक लड़का बैठ बैठता था, उसका नाम था Shravan Kumar Sharma. Although we had been studying together since class one, जो श्रावण कुमार और मैं हूँ वो हम फर्स्ट क्लास से ही एक दूसरे के साथ पढ़ रहे थे। Now we became really close because of our sitting sitting together. हाँ, हम जो पढ़ रहे थे फर्स्ट क्लास से ही, मगर हम में उतनी सी उतनी ज़्यादा बॉन्डिंग नहीं थी, उतनी ज़्यादा क्लोजनेस नहीं नहीं थी, बट हम में अब बहुत ज़्यादा क्लोजनेस है क्योंकि हम एक ही सीट शेयर कर रहे थे। Shravan Kumar was handsome and very attractive. जो श्रावण कुमार था वो बहुत ज़्यादा खूबसूरत था और अट्रैक्टिव था। डेलिकेट लाइक अ गर्ल, वो आ, एक लड़की जैसे नाजुक था। Caste never came between us, और जो कास्ट था मतलब जो श्रावण कुमार था वो अपर कास्ट था और मैं लोअर कास्ट था, तो ये का ये कास्ट हमारे बीच कभी नहीं आया। मतलब वो नहीं समझता था कि Om Prakash lower caste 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 का लड़का है, मैं उसे क्यों मतलब चलूँ फिरूँ, मगर उसने वो मतलब वो उस पर कंसंट्रेट नहीं किया, उस पर ध्यान नहीं दिया। This was a unique experience for me, और ये मेरे लिए और एक नई एक एक्सपीरियंस थी।
Ram Singh and Sukham Singh were also my classmate. Ram Singh और सुखम सिंह भी मेरे क्लासमेट्स थे, मेरे साथ पढ़ रहे थे। But Sukham Singh never came to my house, मगर सुखम सिंह कभी मेरे घर नहीं आया। I would often go to his house, मैं हमेशा उसके घर जाया करता था। We sat together, हम एक साथ बैठा करते थे। स्टडीड टुगेदर, और एक साथ पढ़ाई भी करते थे। Later on we also develop relations at the family level, और इससे आगे जाकर हमारे घरेलू ताल्लुकात भी आपस में अच्छे हो गए। टुडे his older सन, आजकल उसका बड़ा बेटा जिसका नाम है रजनीश, ट्रीट्स मी, वो वो मेरी वाइफ और मुझे बहुत इज़्ज़त व एहतराम से ट्रीट करता है। Perhaps Sukham Singh was little remote unlike Shravan Kumar, मगर जो सुखम सिंह है वो थोड़ा सा गरीबी था, किससे? श्रावण कुमार से। Then we become friends with a third person, और हमारे बीच और एक लड़का आया जो हमारा दोस्त बन गया। His name was Chandrapal Verma and he came from village Mandla, जिसका नाम था चंद्रपाल वर्मा, और वो किस गाँव से बिलोंग करता था? उस गाँव मंडला गाँव से बिलोंग करता था वो। He was a Gujjar by caste, और उसकी कास्ट क्या थी? उसकी ज़ात थी Gujjar. He used to bother Shravan Kumar a lot, वो हमेशा श्रावण कुमार को तंग करता था। Sometimes he would pinch his cheeks and sometimes he would push him, कभी कभी वो इसके चीक्स पर पिंच करता था, ठीक है, या कभी कभी उसे वो धक्का देता था। Sometimes he would hide his books, कभी कभार वो इसकी बुक्स, श्रावण कुमार की बुक्स छुपाए रखता था। These were daily occurrence, ये उसका हर आ, हर दिन का माजूर था या मामूल। One day as we are coming out of the classroom, यहाँ पर OmprakashValmiki जी कह, कहता है कि एक दिन क्या हुआ कि जब हम क्लासरूम से बाहर निकलते थे, he gripped Shravan Kumar tightly and bit him on his cheek. Chandrapal Verma ने श्रावण कुमार को पीछे से आ, पकड़ा, टाइटली पकड़ा और उसकी गाल पर आ, काटा, थोड़ा सा बिट किया। The whole class saw him do it but no one said a word. सारी क्लास ने मंजर देखा मगर किसी ने कुछ नहीं बोला। Everyone was laughing loudly, हर कोई एक क्लास में जोर जोर से हंस रहा था। The Shravan Kumar Shravan Kumar began to cry, और इस सिलसिले में श्रावण कुमार ने रोना शुरू कर दिया। Chandrapal Verma was also laughing, तो चंद्रपाल वर्मा खुद भी हंस रहा था। I don't know what happened to me at that moment, मुझे नहीं पता है खुद भी कि मुझे उस टाइम पर क्या हुआ। But I grabbed Chandrapal Verma Chandrapal neck, but मैंने क्या किया, मैंने चंद्रपाल का जो की जो गर्दन है मैंने वो पकड़ी जोर से, एंड पुश्ड हिम डाउन, और उसको नीचे घसीटा। Even though he was twice my height and weight, हता कि वो आ, दुगना था मेरे हाइट और वेट से। Chandrapal kept screaming to free his neck but I don't let go of him.
चंद्रपाल बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करता रहा, मतलब वो बहुत ज़्यादा कोशिश करता रहा कि, कि वो अपनी गर्दन मेरे हाथों से छुड़ाए, मगर मैंने ऐसा नहीं किया, मैंने उसकी गर्दन नहीं छोड़ी। Chandrapal did not get angry with me but kept laughing. मगर चंद्रपाल वर्मा को मेरे इस रवैये से गुस्सा नहीं आ, आया और, और वो जा, वो सिर्फ क्या करता रहा, हंसता रहा, ठीक है। Later he also begged forgiveness from Shravan Kumar. और आखिर में और चंद्रपाल वर्मा ने श्रावण कुमार से अपने रवैये की माफ़ी मांग ली, ठीक है। The three of us had become good friends after incident. और इस हादसे के बाद, इंसिडेंट के बाद हम तीनों अच्छे दोस्त, बेस्ट फ्रेंड्स बन गए। Our friendship was so deep that we felt incomplete without each other. और हमारी जो फ्रेंडशिप थी, दोस्ताना था, वो बहुत ज़्यादा डीप थी, वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग थी और हम एक दूसरे के बिना ज़िंदगी काटना मुश्किल करते थे। आफ्टर स्कूल, स्कूल के बाद जब छुट्टी होती थी, Shravan Kumar and I did not return through the main road. Shravan Kumar और मैं कभी कभी नहीं जाते थे घर मेन रोड से। We walked home through the fields and foot footpaths. तो ये किस रास्ते जाते थे घर, ऐसी गली कूचों में, खेतों जंगलों से, से ये घर जाते थे। This became a regular routine of ours. ये हमारा रोज़ रोज़ का मामूल था, हमारा रूटीन था कि हम घर सीधे रास्ते नहीं जाते थे। The effect of my friendship with Chandrapal had become instantly visible. जो मेरी और चंद्रपाल की वर्मा की जो फ्रेंडशिप थी वो सबको दिख रही थी। I had been released from the taunts and the hectorings of the Tyagi boys. और इससे मुझे क्या फ़ायदा मिला चंद्रपाल वर्मा की दोस्ती से कि जो मुझे जो त्यागी बॉयज़ ऊंचे ज़ात के जो लड़के थे वो मुझे ताने दे रहे थे, मुझे बातें सुन रहे थे, मैं उनसे अब आज़ाद हो गया।
Did
Not have to stand waiting near the tap for a drink of water. अब मुझे इंतज़ार नहीं करना पड़ता है स्कूल में, मतलब नलके से पानी पीने के लिए मुझे इंतज़ार नहीं करना पड़ता है, क्योंकि इससे पहले क्या होता था कि जो अनटचेबल लड़के होते थे या लोअर कम्युनिटी से बिलोंग करने वाले लड़के होते थे, ठीक है, उनको बहुत ज़्यादा इंतज़ार करना पड़ता था कि कब ये हायर कास्ट के लड़के पानी पिए। जब वो ख़त्म करते थे तो फिर ये लोअर कम्युनिटी के बच्चे वहाँ से पानी पीते थे। अब ऐसा नहीं होता है। They all lost their tongues when Chandrapal was around. OmPrakash Valmiki ji कहते हैं कि जब मेरे मेरे साथ कौन होता है चंद्रपाल वर्मा, तो वो तो सारी लड़कों की बोलती बंद होती थी। He could he could hit anyone he wanted. वो किसी को भी मार सकता था जिसे उसी मर्जी हो। Even otherwise Tyagi boys were afraid of the Gujar boys. और जो त्यागी बॉयज थे वो भी डरते थे किन से, गुजर लड़कों से। I stood first in my section in the half yearly exam. जब हमारा टर्म वन का एग्ज़ाम हो गया तो मैं अब आगे बैठने लगा हूँ, ठीक है, पहले रो में बैठने लगा हूँ। My result boost to my confidence because मेरे जो नताइज थे, मेरे जो रिजल्ट्स थे एग्ज़ाम एग्ज़ाम के, उसने मेरे कॉन्फिडेंस को बढ़ाया। I was made the class monitor after the examination जब जब एग्जामिनेशन हो गया, जब मेरे मार्क्स अच्छे हो गए तो मुझे बनाया फिर क्लास मोनीटर टीचर्स ने and my seat was moved from back of the class to the front और मेरी जो सीट है, अब वो मैं कहाँ बैठने लगा हूँ? फ्रंट पे, फ्रंट रो में, क्योंकि मेरी, क्योंकि मेरे नताइज अच्छे निकले, क्योंकि मैं अच्छा पढ़ने पढ़ने लिखने में अच्छा अच्छा था और मेरे मार्क्स अच्छे भी आते थे। The behaviour of some teachers, मगर बदकिस्मती से को कुछ टीचर्स ऐसे भी जिनका बिहेवियर चेंज नहीं हुआ, वो अभी भी वो दकियानूसी सोच रखते थे। However was still unfriendly और उन, उनके साथ मेरी अभी भी नहीं बनती है, ठीक है। They were indifferent and contemptuous of me, वो हता कि वो अभी भी मुझे उन टीचर्स से नफ़रत है, ठीक है। तो आई होप कि आपको ये आ, वीडियो सीरीज़ JHOOTHAN-A अच्छी लगी होगी। तो दोस्तों अगर आ, आपको अच्छी लगी होगी मन से तो इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करो। थैंक यू, अल्लाह निगहबान।